फिल्म की शुरुबात होती है एक वेन को दिखाने सी जिसमें नौ लोग बैटे हुए थी क्योंकि वो एक गाउ में जा रहे थी ये नौ लोग एक टीम थी जो गाउ में एक प्रोजक्ट पर काम करने वाले थी तरहसल इने गाउ में एक मौल बनाकर गाउ को और बड़ा और का प्रोजक्ट की हेड होती है उसका असिस्टन था जो उसके साथ काम किया करता था एक लिड़की थी जिसका नाम लेना होता है और यही कहाने की में करेक्टर है वो इस कंपने के लिए काफ़ी टाइम से काम कर रहे थी पर कुछ तिन पहले वो छुटियों से वापीस आई थी क्योंकि वो काफ़ी बिमार हो गई टेम में लीना का दोस्त भी था जो से कहीं ना कहीं पसंद करता था बागी कुछ और वर्कर्स थी जो इस प्रोजक्ट का हिस्सा थी और अग्यों लोग उस गाउं में पहुंच जाते हैं यह उस एरिया में जा पहुंचे जहां वो मॉल पर यह जगा बहुत ज़ता सुनसान होती है इसलिए इन लोगों को कहीं न कहीं यह लग रहा था कि यह एक फेल प्रोजक्ट है लेकिन प्रोजक्ट हैड और उसकर साथी जोनस तो इस प्रोजक्ट को लेकर काफी खुश और पुर जोश नजर आ रहे थी और अब यह एरिया जो होटल में आये लोगों को तूर करवाया करती थी अब होटल की मालिक सबको दोदो के टीम में बाट कर सबको उनकी कमरों की चाबी देती हैं थोड़ा अराम करने की बाद ये लोग पिरसे अपने प्रोजक्ट पर बात करना शुरू कर देती हैं कि जिन में शेफ जब खा ही रहा था कि तभी उसे जंगल से अजीब सी आवाज आने लगती हैं आवास का पीछा करती हुई जैसी वो आगी बड़ा तो देखता है कि वहां किसी ने बारेक तारों से एक ट्रेप जाल बनाया है यानि किसी ने शिकार करने के लिए ये किया होगा या फिर किसी को इसमे अपने प्रोजक्ट को शुरू करेंगी वो सारा प्लैन बना रहे थी कि किस तरह मौल बनाया जाएगा और गाओं को काम्याब बनाया जाएगा प्रोजक्ट की हेड कहती है कि हम एड़टाइसमेंट की जरीन लोगों को मौल की बारे में बताएंगी जो देकर जड़त से लिए थी है कि यूँकि शेफ अभी तक गैस बरवा की वापिस नहीं आया था और नाय उसका फोन लग रहा था जो आनस इन सब को बताता है कि मैंने यहां की लोकन लोगों और जमीनदारों से बात की है हम उन्हें मौल की आस पास की जमीनी सस्ती दामों बेचेंगी जिससे होगा यह कि जड़ से ज़्यादा लोकल लोग और बाहिट से आने वाली लोग यहां अपना बिजनस कर सकेंगी जिसके बाद यह लोग फिर से प्रोजक्त पर बात करने के लिए बैट जाते हैं लीना देखती है कि जहां यह लोग मौल बना रहे थे वहां की कुछ जमीन एक फार्मर की सानकी भी है लेकिन इन लोगों ने उसे जमीन की बदली कुछ पे नहीं दिया यह बात लीना को बहुत बुरी लगी वो कहती है कि फार्मर को उसकी जमीन की बदली हमें पैसे दिने चाहिए यह बात अच्छी नहीं है जसनकर जॉनस जवाब देता है कि हम इस पर पर पहले ही बात कर चुकी ही और उन सारे कागजाद पर तुम्हारे भी साइन है इस पर लीना कहती है नहीं तो मैंने ऐसे किसी भी कागजाद पर साइन नहीं की जिस पर जॉनस लीना पर ही खुसा करनी लगता है उसे काफी बाते सुनानी लगा कि तुम चीजें भूलने लग बाहिर होटल का वरकर लेट कर बड़ी अराम सी अपनी ड्रिंग को इंचुआई कर रहा था लेकिन तबी कोई नीची सी तिलवार उसके सीने में गुसा कर आर पार कर दीता है उसको बहुत बुरा हाल हुआ दीजी से खोन निकलने लगता है मौकी पर ही उसकी मोथ हो गई जिस ना ये लोग इंचुआई कर रहे थी क्योंकि मौल की प्लैनिंग को लेकर ये अभी तक बहस ही कर रहे थी कोई भी जॉनस पर जरा सा भी दिहान नहीं नेता जिस वजह से उसे खुसा आ गया वो सब पर चिंडानी लगता है उसे बुरा लग रहा था तो अंदर जाकर अकिल सोच रखते हैं किसी की भी मेरे जैसे बड़ी सोच नहीं प्रोजक्ट है जोनस को खुश करने के लिए कहती है कि कल मौल बनाने की शुरुआतों में करोगी जो सुनकर जोनस को काफी अच्छा मैसूस हुआ और अगर काफी कुश हो जाता है बाहर लीना अपने दोस्की पास ज़दा नहीं सोचना जाए कि उस फार्मर को पैसे दी जाए क्योंकि जब हम लोगों ने उसकी जमीन ली थी तो उसने तब ही फांसी से लटक कर अपनी जान लेनी थी जू सुनकर लीना काफी चांग चाती है क्योंकि उसे अभी तक यह बताया नहीं गया था कि फार्मर इस जर्प करता रहता है इसलिए वो डब्बे को एक जगा पर रख दीती है फौन्स वले डब्बे की साथी जॉनस अपना सूट और मास्क रख दीता है जिसके बाद ये लोग जंगल में टोर के लिए निकल जाती है जंगल में एक जगा ली जाकर टोर गाइड इन से अलगलग चीजें करवाने लगती है जैसे गेम्स वगएरा खेलना तक ये लोग इंज्यूआई कर सके और अब होटल में होटल की मालिक बिलकुल अकेली रह गी थी इससे बीच बाहिर वो मास्वला किलर आ जाता है जिसने वरकर को मारा था वो सबकी मूबाइस वले डबबा उठा ल होटल की मालिक उसी देख चुकी थी वो चल्दी से भाग कर किचन में गई चाको उठाकर किलर की तरोफ फैंक की मारती है लेकिन वो बड़ी चेलाकी से चाको को पकड़की हमले को रोक दीता है और अब जैसे वो भागनी लगी किलर एक पैन बरतन फैंकर उस पर हमला कर दी पहली पहली वो मना करने का सूचती है लेकिन फिर अपने डर को पीछे चोड़कर हिम्मत करके स्लाइड करने को तयार होई जाती है उसका होसला देकर सारे लोग तो काफी खुश हो जाती है पर जोनस उसी परिशान करनी लगा कहता है कि इनने ये चीज़ लीना नहीं कर पा उसी मना करने की हसने लगते हैं ये बात लीना को काफी बुरी लगी वो नराज होकर वहां से वापिस होटल में आ जाती है वो सीधा जोनस की कमरे में जाकर उसका लैपटॉप चेक करनी लगती है यहां उसी पता चला कि जोनस ने सच में मेरी साइन की साथ कोई हीरा पिरी पार्मर को भी उसने जमीन के लिए वोते कम पैसे देने के लिए बात की थी अब इतने कम पैसों की वज़न से उसने अपने जान लेनी जितकी जानकर लेना को काफी दुख हुआ और अभी सारा डेटा सारे जानकरी वो अपनी पेंडरॉयद भी कॉपी करनी लगती है जिस पीच वो सारे लोग भी जंगल से गोम कर वापिस आगी थी आती उन्होंने अपने फोन वेले डबा देखा पर वो तो किलर ले जा चुका था इसलिए उन्हें अपने फोन नहीं मिल पाती उनका मूट खराब हो गया कि पता नहीं ये कौन कर सकता है पर ये बात भूलकर वो पार्टी करने लगती है ताकि सब कामोड अच्छा हो जाए तब यहां लेना आकर अपने दोना दोस्तों को साथ ले जाती है अपनी दोस्की लैपटॉप में वो पैंड्राइव लगा अगर देखती है जिसका डेटा उसने जौनस की लैपटॉप से कौपी किया था उन्हें बता चलता है कि यहां पर कोई भी बड़े कंपनी नहीं आने वाली असल में एक कंपनी ने जौनस को ये ओफर के थी कि अगर वो इस गौन में मौल जैसी तरसी बनाना शुरू कर दी और बेशक इसे अधूराई छोड़ दी पर इसकी बदले उसी दुबई में काफी उन्ची पोस्ट पर जौब मिल जाएगी तोर गाइट काफी दीर से होटल की माली को ढून रही थी पर ना मिलने पर वो होटल के अंदर चली जाती है वो जब किचन में आई तो देखती है कि होटल की माली को किसी ने मार कर फ्रिज में निटका दिया है उसकी लाश का पुरा हाल था जो देखकर टूर गाइट काफी डर जाती है वो जैसे भागने लगी किलर पीछी से आ जाता है हतोडे सी मार कर उसी नीचे गिरा दीता है कभी वो हतोडे सी सर पर मारता है तो कभी मौ पर जिससे वो काफी जखमी हो गई फिर वो उसे इतना मारता है कि जब तक हतोडे सी उसका सर नहीं कुचला जाता और ऐसी उसकी दिर्दनाप मौत हो जाती है उसका खुन चारूं तरफ पहन जाता है जोनस का सारा सा जाने की बाद लीना उसका सामना करनी बाहिर आई पर जोनस उसी अकेले में बात करनी का कहता है जब दोनों बात करनी गमरी में गए तो यहां जोनस अजीब तरह की बात ही करनी लगता है फिर वो लीना को भी कहता है कि अगर तुम अपना मूँ बंद रखोगी तो मैं तुमें भी दुबई में अच्छी पोस्ट पर नौकरी दिलवा दूँगा लीना उसी कहीती है कि मेरे पास तुम्हारे खिलाफ पैंड ड्राइव में सबोत है वो उसे काटकर पानी में फैंक दीता है मशिन से तब तक काटता रहता है जब तक उसका कीमा नहीं बन जाता और ऐसी बड़ी दर्तनाक उसकी मोथ हो जाती है ये सब कुछ बुड़ी बरकरने भी देख लिया था वो काफे डर गई अपने जान बचाने के लिए चिंदे से भाग जाती है जिबकि प्रोजक्ट हैट खाना खाने के लिए अपने कमरे से बाहिर आ गई थी पर तबी किलर उसे भी पकड़कर पहले गसीड़ता है फिर उसे रसी के जरीए खंबे से बान दीता है वो तड़ अपने लगी जोरों से चिंदाने लगती है उसकी आवास सुनकर सब लोग बाहिर रहे वो हलांके उसे लटका हुआ देख लीती है पर उनकी निजर किलर पर भी पढ़ गई थी वो काफ़े डर गई इसलिए हेड को बचाने की बज़ाई वहां से भागने लगते हैं पर इस चकर में सब एक दूसरी से अलग अलग हो जाते हैं जोनस सीधा जाकर लोहे की उस तार से टकरा जाता है जिसे किनर ने पेंडे यहां लगा कर ट्रेव बनाया था तकि वो इन्हें पकट सके क्योंग यह इंडोहे की तार थी इसलिए तेजधार से जोनस की सर का उपर वला हिसा आधा कर चाता है उसका बहुत खोर निकला सारे कपड़े पर जाती हैं कि वो पेंड ड्राइफ मुझे दे दो जिसमें तुमने मेरे किलाफ डेटा कॉपी किया हुआ है सबो तिकटे की हुए है अब हलांगे लीना उसे वो पेंड ड्राइफ दे तो देती है लेकिन वो फिर भी उसे टांग मालकर नीची पाने में गिरा देता है पर इस चकर में किश्टी भी अपना बैलस खो देती है और उसकी भी दो हिस्से हो जाती है यानि वो तोट गई थी अब तक किलर वापिस होटल में आ गया था जहां वो अब लीना की दोस पर हमला करनी लगता है वो उसकी बाल पकड़ लेता है तकि सर को जिसम से अलग कर सकी पर लीना की दोस कैंची लेकर जैसी तेसी अपनी बाल काट लीती है ऐसे किलर की हाथ में बस उसकी बाल ही लगे और वो अपनी जान बचा कर वहां से भाग जाती है कश्टी तोटने की बाद जानस भी बाकर वापिस हाटल में आ गया जहां बोड़ी वरकर उसकी सरवले कड़ पर टांकी लगा दिये फिर बताने लगी कि वो किलर हमारा पुराना वरकर हो सकता है जिसी हमारे ग्रूपने कंप्री से निकलवा दिया था वो ऐसी अपना बदला लेने के लिए ही कर रहा होगा क्योंकि वो मेरा दोस्त भी है तो मैंने यहां आने से पहरे उसे बता दिया था कि हम इस गाव में मॉल बनाने वाले प्रोजक्त पर काम करने वाले हैं यह सुनकर जानस काफी खबरा गया फिर सोचने लगा कि अगर वो किलर आ गया तो इस बोड़ी औरत को नहीं मारेगा क्योंकि वो इसका दोस्त जो है तो मैं ही मारा जाओंगा इसलिए वो बोड़ी औरत को लिए बगएरी वहां से बाग कर बाहिर आया बाइक पर बैठ कर अकेला ही वहां से भागने लगता है वो बोड़ी औरत जो बाहिर थी तो मास किलर वहां आ जाता है क्योंकि वो से अपना दोस्ती समझ रही थी इसलिए उससे बात करने लगी कहती हैं कि मैं तो इन लोगों को पहने मना कर चुगी थी कि वो तुमें कंपने से ना निकलवाएं लेकिन किसी ने भी मेरी एक न सुनी मैंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि तुम जानते हो न हम दोनों दोस्त हैं और अब वो किलर की पास आकर उसका मास कटा दी थी है लेकिन ये देकर उसकी होश उड़ गई कि ये तो मेरा दोस्त नहीं है वो खबरा गई इससे पहने कुछ करती किलर घास काटने वाला हतियार उसके सर में एकदम कुसा दीता है जिससे उसकी भी वही मोद हो जाती है किलर ने पूरे ही जगा पर ट्रेप्स लगाई हुए थी इसलिए जैसे जोनस बाइक लेकर आगे बढ़ने लगा लोकीनी लिकडी सी टार पंक्चर हो गया उसका काफी बुरा एकसिडेंट हो जाता है और वो तलाव में जागी रहा उधर बचे हुए सारे लोग एक कैबिन में आकर इकठा हो जाती है और फिर तबीया लेना भी आ जाती है इन्हें होटल की माली की लाश के पास लियूस पेपर का एक टुकडा मिलता है जिस पर लिखा था कि हम किसी वज़ा की बगएर ना किसी से लड़ती हैं और ना है किसी को मारती हैं साथ इवां फार्मर की मौत के बारे में भी निखा गया था फार्मर की बेटे का भी जिक्र था जिनकी जमीन इन्होंने हत्या ली थी जिससे अब ये लोग समझ जाते हैं कि ये किलर और कोई नहीं बलके किसान का बेटा है जो इन सब की जान नहीं रहा है इन से अपने डेट का बदला लेने के लिए हलांकि कसूरवार सिर्फ जानस है इसलिए अब ये लोग उससे निमटने के लिए प्लैन मनानी लगी ये जो भी हाथ लगता है वो वत्यार लेकर बाही राए जंगल की रास्ते आगे बाढ़ने लगती है ताकि यहां से निकल सकी पर थोड़ा दोर चलने पर इन्हें वो मास किलर देख जाता है जो पेड़ की पीछे खड़ा होकर इन्हें देख रहा था और अभी जैसे उसी देखती है जलती से वहां से बागनी लगती है पर इस चकर में ये लोग एक बार पीछ से अलग अलगो जाती है उटबने लगा जट पटा कर नीजे गीर जाता है जिस बिच लीना की दोसको खड़े होने का मोका मिल जाता है अधर लीना और उसके दोस रसी की सहारी स्लाइड लेकर दोसी साइड पर जानी लगे ये जैसे रसी की बीचवबीच आये तो लीना का दूस देखता है कि किलर ने पहले ही दुस्सी साइड पर ट्रेप लगाया हुआ है ताकि टक्राने से वो लोग मारे जाये और क्योंकि लीना का दूस उससे प्यार करता था इसलिए वो उसी साइड में करके को ट्रेफ में जा लगता है ऐसे उसकी जान चली की पर वो लीना को बच्चा लेता है जबकि उधर किलर अब बच्ची कोई दुनों वरकर्स की पास आ जाता है बुड़ा वरकर जब दरवाजी की पास खड़ा था तो किलर चैंसों से उसका कान इकाट की अलग कर दीता है जिसके बाद वो बुड़े वरकर को भी खीच कर बाहर ले आया वो से जमेन पर लिटा कर आँख में ड्रिल करने की कोशिश करता है पर तबिया बुड़ा वरकर आगर गैस कैंसी किलर की मास पर स्प्रे करता है जिसी मास में आग लग जाती है मास क्यूंकि काफी मस्बोत था तो उसका चीरा बच जाता है और अब किलर पास पड़े पाने में अपना सर डपोकर आग को भुचा लेता है जिसके बाद वो चिकन की शेकल वाला डॉड उठाता है जोनस जो कल रात पाने में गिर गिया था वो बाहिर आकर जंगल की रास्ती आगी बढ़ने लगता है जहां वो लीना को भी देख लेता है वो भाकर आया लीना पर कोट कर उसे अपने साथ पाने में ले जाता है और उसे काफी मारने लगता है तकि वो जोनस का मौलवला सच किसी को भी ना बता पाई लेकिन यहां लीना जिसे काफी गुसा आ गया था वो अब जोनस का सामना गड़ती है वो उसकी सर को पकड़ लेती है जो पहले ही थोड़ा कटा हुआ था और अब वो अपने हाथों से उसे पूरा ही पकड़ की पाही निकाल दीती है और ये नजारा काफी दर्दनाक होता है क्योंकि इस सरा जोनस का दिमाग भी दिखने लगा था और उसके बायानक मौत हो जाती है अब जैसे ही सुबागोई इन्हें बचाने के लिए यहाँ पुलीस और रेस्क्यू टीमा जाती है जो बाकी बचे चारों लोगों की जान बचा लीती है लेकिन इन्ही अफसोस इस बात का था कि हमारे टीम के काफी सरे लोगों के दर्दनाक मौत हो गई है सिर्फ जमीन की नालज की वज़ा से जिसकी वज़ा से जॉनस था और बाकी बेमोधी मारे गे इसी की साथ ही इस फिल्म की कहानी ये पर खत्म जाती है